दिनेश्वर। अच्छा। कोई दिनेश्वर महाराज नाम के बाबा है, उनको, उनके भक्तों ने सवाल पूछे हैं, उन्होंने खुद अपने नाम नहीं बताए हैं, शायद नाम को गुप्त रखना चाहते हैं वे। ये दिनेश्वर महाराज कौन है मैं तो जानता नहीं हूं। ऐसे कई महाराज हैं हमारे समाज में। मैंने और मेरे संगठन ने अभी तक कब करीबन दो एक हजार महाराजों को एक्सपोज किया होगा। मेरे पास कोई सिद्धियां नहीं है। मैं एक आम इंसान हूं, सामान्य इंसान हूं। हाँ, मेरे जीवन में मैं सिद्धियां प्राप्त करना चाहता था, क्योंकि पहले बहुत आध्यात्मिक व्यक्ति था। सभी प्रकार की सिद्धियां मैं प्राप्त करना चाहता था। उसके लिए मेरे जीवन के शुरुआत में मैं कई बाबाओं का भक्त भी बना। एक तरफ आचार्य विनोबा भावे जैसी व्यक्ति मैं बहुत नजदीक से देखता था, जो बहुत बड़े योगी थे, लेकिन अंधविश्वासी बिल्कुल नहीं थे। और दूसरी तरफ कई चमत्कार करने वाले, अपने आप को सिद्धि प्राप्त पुरुष कहते हैं, ऐसे कई बाबाओं का मैं भक्त रह चुका हूं। मुझे पता है कि इस दुनिया में किसी को भी सिद्धि प्राप्त नहीं होती है। जो दावा करता है कि उसको सिद्धि प्राप्त हुई है, वो बहुत बड़ा ढोंगी होता है। मैं केवल कहता नहीं हूं, सिद्ध करता हूं। और यही गए अड़तीस सालों से करते आया हूं। जो भी बाबा, जो भी योगी अपने आप को सिद्धि प्राप्त कहता है, वो बहुत बड़ा ठग होता है, ढोंगी होता है। मैं ये जाहिर तरीके से कहते आया हूं, आज भी कहता हूं। अब इतने सालों से कहते आया हूं और इतने बाबाओं को एक्सपोज करते आया हूं, मेरा संगठन एक्सपोज करते आया है, हजारों कार्यकर्ता मेरे संगठन में है, तो वो बात रिपीट करने में कोई मुझे ज़्यादा महत्व का नहीं लगता है। लेकिन इस दुनिया में किसी को भी सिद्धि प्राप्त नहीं होती है। आपके जो भी बाबा है, उनका नाम तो मैं जानता नहीं हूं। ये बाबा अगर दावा करते हैं कि उनको सिद्धि प्राप्त है, तो मुझसे अभी जान लीजिए कि ये बाबा झूठा है, ढोंगी है और भागने वाला है। ये पहले ही मैं जाहिर कर रहा हूं। भाई, आपके पास सिद्धि है तो सिद्ध करने के लिए आगे आइए ना। मेरे संगठन का 25 लाख रुपए का प्राइस है। अब इन बाबाओं के लिए 25 लाख ये बहुत मामूली रकम है, मैं जानता हूं, क्योंकि वो लोगों को ठग ठग कर करोड़ों रुपए कमाते हैं। लेकिन 25 लाख रुपए महत्व के नहीं है। इस बाबा में अपनी सिद्धि है, ये सिद्ध करने के लिए आगे आए।
अब तो आध्यात्मिक विषय का मेरा अच्छा गहरा अध्ययन है। सिद्धि के जरिए क्या हो सकता है? जिसे सिद्धि प्राप्त होती है उसमें चमत्कार करने का सामर्थ्य आता है। कोई भी प्रकार के वो चमत्कार कर सकता है। जैसे पुट्टपर्थी के सत्य साई बाबा हवा में हाथ घुमाते हैं, सोने की चेन निर्माण करते हैं, अंगूठी निर्माण करते हैं, भभूति निर्माण करते हैं। महाराष्ट्र का गुलाब बाबा था, हवा में हाथ घुमाता था, वो गुलाब का फूल निर्माण करता था, कभी खड़ी शक्कर निर्माण करता था। तो ऐसा कोई भी चमत्कार से कोई चीज निर्माण कर सकते हैं, जो मैं हर प्रोग्राम में करके बताते आया हूं, टीवी पर भी कई कर करके बताया है, YouTube Channel पर भी करके बताया है। ये हैंड ट्रिक्स होती है, इसको स्लाइट ऑफ हैंड्स कहते हैं, हाथ चलाकी कहते हैं। ये कोई चमत्कार वगैरह नहीं होता है। और इसलिए हमारा आह्वान है कि हम जो भी बाबा हमारे सामने चमत्कार करने का दावा करेगा, उसने पहले डिक्लेयर करना है कि वो क्या करके दिखाने वाला है, यानी क्या चमत्कार करने वाला है। उसके बाद में हम उसको ऊपर से नीचे तक जांचेंगे, अलग-अलग एंगल से कैमराज लगाएंगे और फिर वो चमत्कार कर कर बताए। अगर हमने जांचने के बाद में कोई भी वो चमत्कार कर कर बताता है, कोई चीज निर्माण कर कर बताता है, कैमरास के एंगल लगे हैं और उसमें स्लाइट ऑफ हैंड नहीं है, हाथ चलाकी नहीं है, तो उसको सीधा सीधा दो बार ये चमत्कार रिपीट करना पड़ता है, क्योंकि पहली बार शायद हमारी नज़र से एक आधी चीज छूट जाए तो दूसरी बार ना छूटे, इसलिए ये दो बार होता है। दो बार वो उसको सिद्ध करेगा तो उसको 25 लाख रुपए का प्राइज मिलेगा मेरे संगठन का। फिर डॉक्टर नरेंद्र दाभोलकर जी के संगठन का 21 लाख रुपए का प्राइज है। सेकंड टाइम में उनको भी मैं बुला लूंगा तो वो भी प्राइज उनको एट अ टाइम मिल जाएगा। और बाकी पूरे दुनिया में 6 करोड़ रुपए के प्राइजेस है, वो भी प्राइज की व्यवस्था मैं उनके लिए कर दूंगा। तो सिद्धि प्राप्त होती है तो चमत्कार करने का सामर्थ्य प्राप्त होता है। वो हमारे सामने फ्रॉड एंड प्रूफ कंडीशंस के अंदर कर कर बताया। दूसरा, जिसे सिद्धि प्राप्त होती है उसे भूत भविष्य वर्तमान का पता चलता है, उसे अपने आप भूत भविष्य वर्तमान मालूम होता है। इतना ही नहीं तो उसमें कई आध्यात्मिक शक्तियां जागृत होती है, जैसे दूसरे मन के विचार अपने आप जानना, ये सिद्ध करने के लिए आगे उसके टेस्ट लेंगे। आप में पहले कौन सी शक्ति है ये आप बताइए, उसके बाद में उस ढंग की टेस्ट हम आयोजित करेंगे। जैसे किसी को कहना है कि उसे टेलीपैथी आती है, दूसरे के मन के विचार पता चलते हैं, तो हम एक व्यक्ति रखेंगे, उसके हाथ में एक चीट देंगे, वो चीट को पढ़कर वो दोहराए, महाराज जी पहचाने कि वो चीट में क्या लिखा है, सिद्ध हो जाए दो बार तो उनको 25 लाख रुपए का प्राइज मिलेगा। तीसरा है, हर प्रकार की बीमारी ठीक करने की क्षमता सिद्धि प्राप्त व्यक्ति को आती है, वो हर बीमारी को ठीक करता है। ये तीनों आह्वान है, इनमें से कोई भी एक शक्ति उनमें है जो भक्त लोग जानते हैं, वो शक्ति का दावा उनके सामने रखिए, सिद्ध करने के लिए बोलिए, हमारे सामने आइए। अगर उनको 25 लाख रुपए का प्राइस चाहिए तो 2.5 लाख रुपए जमा करने होंगे। उनका पराभव होता है तो ये 2.5 लाख रुपए जब्त हो जाएँगे। जीतते हैं तो उनको 2.5 लाख उनके वापस मिलेंगे, प्लस 25 लाख रुपए मिलेंगे। अगर पहली बार उनका पराभव होता है तो उनको भी एक चांस दिया जाएगा सेकंड टाइम में, अगर वो करना चाहते हैं कंडक्ट तो। और पहली बार जीतते हैं तो उनको दूसरी बार ये प्रयोग फिर से रिपीट करना पड़ेगा। इस ढंग का यह आह्वान है। रहा सवाल वो भूत प्रेत ठीक करते हैं, तो मेरे ही YouTube Channel पर भूत क्या होता है इसकी विस्तार से जानकारी आपके सामने रखी है। मुझे खुद, मैं 10वीं क्लास में पढ़ रहा था तब मुझे भूत लगा था और मांत्रिक ने उतारा था, और मेरे जीवन में उसी मांत्रिक को मैं एक्सपोज करने गया था। तब उसने कहा था कि भाई ये आपके मन में था, आपके मन में जो भूत था वो कल्पना को मैंने केवल निकाला है, भूत नाम की कोई चीज इस दुनिया में नहीं होती है। तो ये भूत प्रेत वगैरह मंत्र तंत्र ऐसा कुछ होता नहीं है। और महाराष्ट्र सरकार ने जादू टोना विरोधी कानून बनाया है, जो मैंने ही उसका शब्दांकन किया है, हर शब्द फाइनल किया है। उसके अनुसार अगर कोई दावा करता है कि उसमें ऐसी कोई मंत्र शक्ति से कुछ करने की क्षमता है तो वो कानूनन अपराध है, उसके लिए 6 माह की जेल हो सकती है। अगर ये आपका बाबा कहता है कि किसी ने जादू टोना किया, टोटका किया, तो समझ लो इसको 6 महीने जेल में जाना पड़ेगा। ये कानूनन अपराध है महाराष्ट्र में, ऐसा कहना भी कानूनन अपराध है और इसको प्रोत्साहन देना भी कानूनन अपराध है। रहा सवाल आपके महाराज के पास अगर कोई मंत्र शक्ति है और उस मंत्र शक्ति के द्वारा कुछ किया जा सकता है, तो जो मांत्रिक भूत उतारता है वो भूत चढ़ा सकता है। सिंपल लॉजिक है।
जिसे भूत उतारना आता है उसे भूत चढ़ाना आता है। तो हम हमारे कार्यकर्ता देंगे, आपके महाराज उनको भूत चढ़ाकर बताए और सीधा 25 लाख रुपए का प्राइज ले जाए दो बार कर कर। भूत चढ़ाने के बाद में वो क्या करेगा ये भी पहले बता दे। ऐसे कई महाराजों को मैं आज तक भगा चुका हूं। इतने भागते हैं, इतने भागते हैं कि उनका पता भी नहीं चलता है। तो ये जो कुछ भक्त है उन्होंने अपने महाराज से ये बातें कहो, उनको ये वीडियो सुनाओ और कब आह्वान स्वीकारने वाले हैं ये भी जानकारी हमको दो, ताकि बहुत दिनों से कोई बाबा सामने नहीं आया है। हम भी चाहेंगे, हमारे कार्यकर्ता भी काफ़ी दिनों से उत्साहित है कि कोई ऐसा आए आगे जिसको हम जाहिर तरीके से एक्सपोज कर पाए और उसका ढोंग धतूरा लोगों के सामने ला पाए। तो आपके बाबा को ले आइए, आप प्रामाणिक भक्त हो सकते हो, आपकी श्रद्धा हो सकती है आपके बाबा पर, इसलिए मैं आपको बिल्कुल दोष नहीं दूंगा, क्योंकि मैं भी एक ज़माने में ऐसा ही था, इसलिए मैं आपकी श्रद्धा को समझ सकता हूँ। लेकिन आपके बाबा में ऐसी कोई शक्ति नहीं है, ये मैं जाहिर तरीके से कह रहा हूँ।